नमस्कार, मैं Naresh Singal, Vaastu कंसल्टेंट। आज मैं आपको ऐसे कुछ पाँच सात टिप्स आपको दे रहा हूँ, आपको जिसको हर हाल में अपनाना ही चाहिए, भले आप वास्तु में आपका बहुत बड़ा विश्वास हो या ना हो, या आप वास्तु कंसल्टेंट को बुला सकें या ना बुला सकें, या जो भी आपकी परिस्थिति हो, कुछ छोटे छोटे टिप्स मैं आपको दे रहा हूँ। मुझे उम्मीद है कि आपको इसका अच्छा रिजल्ट मिलेंगे और हमेशा के लिए मिलेंगे। एक छोटी सी बात जो हम करते हैं रिलेशनशिप में, वो रिलेशनशिप पिता पुत्र की भी हो सकती है, फैमिली, टोटल फैमिली की भी हो सकती है, बट मैं एक जो रिलेशनशिप की बात कर रहा हूँ, हस्बैंड वाइफ की, पति पत्नी की, वहाँ पे अगर गड़बड़ होती है तो क्या होती है, और वहाँ पे यदि दो नंबर मिस होता है, क्या नंबर? नंबर टू, दो नंबर यदि आपकी डेट ऑफ बर्थ में नहीं है तो ये दिक्कत थोड़ा और बढ़ जाती है। होने को वैसे भी हो सकती है, बट इनमें थोड़ा सा ज़्यादा रहती है, इंपॉर्टेंट है थोड़ा सा। अब हमारे को एक जनरल वास्तु में तो हम कहते हैं कि साउथ वेस्ट में बेडरूम होना चाहिए। जब हम कस्टमाइज्ड वास्तु की बात करते हैं तो हम कई बार मना भी करते हैं, बट मैं यहाँ पर जनरल की बात करने जा रहा हूँ। तो जनरल में थोड़ा स्पेसिफिक नंबर दो का दिया है, तो आपको बेडरूम तो साउथ वेस्ट में हर हाल में बनाना ही चाहिए, वो कोई प्रॉब्लम नहीं है। बट कुछ लोग ऐसा कहते हैं कि बेड साउथ वेस्ट में फैमिली फोटोग्राफ लगाना चाहिए। नहीं भाई, साउथ वेस्ट के जोन में, साउथ वेस्ट के बेडरूम में जो हमारी फैमिली फोटोग्राफ लगेगी वो या तो नॉर्थ की दीवार पे लगेगी या ईस्ट की दीवार पे लगेगी, बस यही एक है, इसके आगे ना जाएं आप। तो ये आप करेंगे तो आपको रिलेशनशिप में भी अच्छा रहेगा, बढ़िया रहेगा। अगर दो नंबर मिस है तो उसमें आप फैमिली फ़ोटो, कुछ लोग कहते हैं कि राधा कृष्ण जी की फ़ोटो लगा देते हैं तो थोड़ा सा प्यार मोहब्बत वैसा ही हो जाएगा। नहीं भाई, आप जो है राधा कृष्ण जी की फ़ोटो वहाँ नहीं लगा सकते। किसी भी रूप में देवी देवता की फ़ोटो आप साउथ वेस्ट में नहीं लगा सकते। वैसे भी वो जो अगर जोनिंग वाइज बात करेंगे, एरिया वाइज बात करेंगे तो वो पितरों का होता है। अब इसके साथ दूसरी बात हम कर लेते हैं, काम आने वाली बात, बड़ा हमारे कल्चर में ही था पहले तो, ये आम होता ही था, सभी घर में होता ही था, बिना कुछ जाने, बिना किसी ज्योतिष के या वास्तु की बात करें। वो क्या था, तीन रोटी हमारी माँ निकालती थी, हमारे फैमिली में तो अभी भी निकाला जाता है। तीन रोटी की हम बात करें तो तीन रोटी कौन कौन सी, एक नंबर वन गाय की, दूसरा कुत्ते की, तीसरा कौवे की। कौवा मतलब क्रो, कुछ लोग कौवा बोलते हैं, कौवा बोलते हैं, जो भी बोलते हैं समझ गए आप। तो अब बात करें कि गाय की रोटी क्यों निकालनी है। गाय यानी माँ, माँ के आशीर्वाद के बिना तो संत महात्मा ऋषि मुनि भी आगे नहीं बढ़ पाए, तो इसलिए आपको गाय की रोटी सबसे पहले निकालनी है।
आपको याद रह जाए, कई बार मिक्स हो जाती है तो आप उसको चाहे फोल्ड कर दीजिए या उसका साइज़ बड़ा कर दीजिए या कंपैरेटिवली उसका साइज़ छोटा कर दीजिए, जो भी आप रूटीन में रोटी बनाते हैं। अब बात कर रहे हैं कुत्ते की। कुत्ता क्या है, उसके बेसिक नेचर क्या, भौंकना। तो लोगों कई बार क्या है, हमारे पे बिना ही बात के आरोप लग जाते हैं या को बहुत बड़े आरोप ना भी लगे, हमारे को ऐसा सुनने को मिल जाता है, यार मेरी तो देवरानी ने ऐसे कह दिया, मेरे तो जेठ ने ऐसे कह दिया, मेरे तो पड़ोसी ने ऐसे कह दिया, मेरे तो कुलीक ने कुछ ऐसे बोल दिया, यानी कुछ उसके ऊपर आरोप टाइप का कुछ बोल देते हैं, कुछ छोटे छोटे से एलिगेशन से कह सकते हैं, वो लग जाते हैं। तो आप पे कोई भौंके नहीं, उसके लिए आप कुत्ते की रोटी निकालिए। इसी प्रकार जो है तीसरी रोटी किसकी मैंने बताई, क्रो, कौवा, कौवा। उसकी रोटी निकालने से कौवा आप कभी देखते हैं कि वो एकदम आता है और थोड़ा सा उसका चोरी से वाला नज़रिया होता है पिक करने का, वो आता है एकदम से उठाता है, यानी कोई आपका हक ना ले जाए। वो हक कई बार कहता है ना कि भाई को इतना मिल गए, मुझे इतना नहीं मिला, बहन को मिल गया, बहन को प्रेफरेंस दे दी, भाई को प्रेफरेंस दे दी, मुझे नहीं दी। ऐसे स्टाफ के अंदर भी होती है, ऑफिस के अंदर भी होती है कि मैं तो इतना काम करता हूँ, बॉस ने मुझे तो कुछ पहचान या मुझे तो शाबाशी या मुझे तो कुछ ऐसा अप्रिशिएट किया नहीं, दूसरे को कर दिया। तो आपका हक कोई ना ले जाए, उसके लिए भी आप एक रोटी कौवे की निकालें। नॉर्मली अब हमारे पास फ्लैट नहीं, फ्लैट सिस्टम हो गया या अपार्टमेंट सिस्टम हो गया तो छत पे डालनी होती है। अगर मान लीजिए छत नहीं है अपनी, तो आप खिड़की वगैरह के उस पर रख सकते हैं कि छज्जे वगैरह पर रख सकते हैं, तो भी रख दीजिए, वो भी व्यवस्था नहीं है। अपने भाव से आप कौवे के नाम का निकाल कर रख दीजिए, खा कोई भी जाए, चिंता करने की जरूरत नहीं है। अब इसी प्रकार दूसरी बात जो आती है वो आती है कि तबीयत गिरी गिरी सी रहती है, थोड़ी सी मतलब मेडिकल फिटनेस जिसको बोलेंगे वो नहीं बनी रहती, हमेशा ना कुछ लगा ही रहता है। आप दवाई डोनेट कीजिए, मेडिसिन डोनेट कीजिए। अब आप कहेंगे यार हम कौन सा डॉक्टर, हम ऐसे कैसे डोनेट करेंगे, जिसको जो चाहिए वही तो दवाई देंगे। आपको पता लगता ना कि बड़ी कोई गेस्ट आ गया, कोई स्टाफ में है, वैसे पता लगा उसके सर में दर्द है, आपको दिख रहा है कि बाहर जा रहे हो चोट लगी हुई है। इस मामले में अगर आप देखेंगे तो जो दिल्ली के अंदर शीशगंज गुरुद्वारा है, वहाँ सुबह सुबह वहाँ पे दस बारह डॉक्टर्स या लोग सेवादार वहाँ पे होते हैं, जो कि उन लोगों की सेवा करते हैं जो कि मान लीजिए कोड़ी है या चोट लग गई है, बहुत दिनों से उनका ट्रीटमेंट नहीं हो गया, पस पड़ गई है, आप वहाँ जा कर के भी ये सेवा कर सकते हैं, आप उनको डोनेट कर सकते हैं। बहुत सारी ऐसे एन जी ओज़ हैं, ऑर्गेनाइजेशंस हैं, ऐसे क्लब्स हैं जो पेशेंट्स की सेवा करते हैं, आप उनमें भी कर सकते हैं। अपना नाम लिखवा दीजिए, जब भी उनकी बिलिंग होगी आपके नाम पे हो जाएगी, डोनेशन हो गई। तो डो, मेडिसिन डोनेट करने से ये मान के चलिए कि आपको वो दवाइयाँ कम खानी पड़ेंगी, एक चीज़। अब दूसरी बात अगर हम इसमें बात कर लेते हैं कि धन की धन की जो बात हम कर देते हैं, सबको चाहिए धन। मेरे को एक याद है, बहुत पुरानी बात है, जब मैं इस विद्या में एंटर हो रहा था, बच्चा ही था ये मान के चलिए, चौबीस एक साल का होऊंगा, तेईस साल का, तब उन्होंने मुझे, संत ने मुझे अपने पास बिठाया नहीं, उन्होंने कहा बेटा धन कमाओ। कहते आप वैश्य पुत्र, आपको धन आपको जरूर कमाना चाहिए, तो धन तो सभी को चाहिए अब। तो कहने का मेरा मतलब ये है, हम बोलते हैं ना एक लक्ष्मी जी की आरती कि तुम्हें बिना यज्ञ ना होता, अरे धन के बिना तो हम पूजा पाठ भी करना मुश्किल है, ये हम यज्ञ भी नहीं कर सकते। तो उसके लिए आप क्या करें, एक छोटा सा काम, एक नॉर्थ दिशा के अंदर आप नॉर्थ को एक्टिवेट कीजिए। कुबेर का स्थान है, लक्ष्मी का भी स्थान वही है, मैंने बहुत सारी वीडियोज़ में बोला है, फिर दोबारा बोलता हूँ क्योंकि लोगों के कमेंट्स आते रहते हैं तो मुझे दोबारा ये वीडियो बनानी पड़ी। तो इसमें जो है आप फाउंटेन रखिए, छोटा सा फाउंटेन, याद रखें वाटरफॉल नहीं, फॉल मीन्स फॉल गया, तो फाउंटेन रखिए, यानी ऊपर से नीचे से ऊपर को जाए पानी, ये जिसको हम बोरिंग बोलते हैं, कुआं बोलते हैं, उसी का एक छोटा प्रारूप है जो कि फेंगशुई का बेसिकली ये गैजेट है। तो आप फाउंटेन रखिए या फिश एक्वेरियम रख लीजिए। और बड़ा सिंपल है, घर में कोई वास होगा या एक ट्रांसपेरेंट गिलास हो, उसके अंदर आप दस पाँच पाँच या आठ सात कितने भी प्रकार के अनाज रख लीजिए, उससे भी क्या है कि घर में बरकत होगी। आपको मैं ये नहीं कह रहा कि इससे रखने से आपको एकदम से धन आ जाएगा, नहीं भाई ऐसा नहीं है। जिसकी सैलरी मान लीजिए पचास हज़ार रुपये है, बीस हज़ार रुपये, तो जो उसका है वो है, बट उसको बरकत होगी, वेस्टेज नहीं होगी, लीकेज नहीं होगी, ऐसी चीज़ों पे धन खर्च नहीं होगा जहाँ नहीं होना चाहिए, तो वो आपको इसमें सेविंग होगी। तो मुझे, मैंने आपको कुछ चीज़ें ऐसी आपको बताई हैं कि मुझे उम्मीद है कि आपको ये सब चीज़ें किसी को भी अपनानी चाहिए, आपको लाभ मिलेगा, फ़ायदा मिलेगा। और कुछ और भी आपको लगता है तो आप मुझे कमेंट्स में एज यूजुअली लिखते ही हैं, दोबारा लिख सकते हैं। Thank you very much. मुझे उम्मीद है कि आपको पसंद आएगी वीडियो।